हेलो गाइस, ये मैंने छोटी सी एक पट्टी ली है, इसको हम फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। फोल्ड करके इसके ऊपर एक सिलाई लगाएँगे। हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही सुंदर और ईजिली नेक का डिज़ाइन, जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस पट्टी को कट करेंगे और इसकी सिलाई करेंगे। जैसे हम आसान तरीके से सिंपल सा neck design कटिंग करते हैं, सेम उसी तरीके से हम नेक को कट कर कर पहले से रख लेंगे। अब हम इसके ऊपर अच्छे से एक सिलाई लगाएँगे। देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें सिलाई लगाकर इस पट्टी को सीलना है। तो ये देखो, मैंने पूरी पट्टी को सिलाई लगाकर सील लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। एक सिरे पे हम इस तरीके से सुई की सहायता से नोट्स लगाएँगे। इसको इसके अंदर डालेंगे और यहाँ पे नोट लगाएँगे और इस सुई को इसके अंदर से हमें डालते हुए दूसरी साइड इसको निकालना है, जो ये एक डोरी बनकर तैयार होगी। तो इसको हम दूसरी साइड से निकाल लेंगे बिल्कुल ही आसान इस तरीके से। देखो ध्यान से हमें निकालना है धीरे धीरे, कहीं हमारी जो ये धागा है सुई वाला ये टूट ना जाए। तो टूट जाएगा तो ये बीच के अंदर हमारी डोरी की शेप है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो इससे हम बिल्कुल ही आराम से इसको दूसरी साइड से निकालेंगे। देखो जो हमारी सुई दूसरी साइड है वो निकल जाएगी। ये देखो इस तरीके से ये यहाँ पे निकल गई है। अब इसको खींचते हुए थोड़ा सा यहाँ से और इसको सीधा कर लेंगे। इस पट्टी को हमें सीधा करना है। देखो ध्यान से हमें बिल्कुल ही आराम आराम से इसको सीधा करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी जो हम लटकन बनाते हैं, जो डोरी होती है, वो इस तरीके की एक पतली सी डोरी बनकर तैयार हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरीके से मैंने इसको पूरी को सीधा कर लिया है। देखो कितनी सुंदर ये जो हमारी डोरी है बनकर तैयार हुई है। अब हमें इसकी कटिंग कर ली है। दो दो इंच पे मैंने इनको कट कर लिया है। लंबाई के अंदर फ्रेंड्स मैंने इनको दो दो इंच के अंदर कटिंग करके इसको रखा है। इस तरीके से आप चाहो तो इसको इस तरीके से भी अटैच कर सकते हो, बट हम एक एक करके इसके ऊपर हम सिलाई करके कटिंग करेंगे। इस तरीके से देखो यहाँ पे इसको जॉइंट करेंगे, इसको कट कर लेंगे तो ये दो दो इंच की जो पट्टी हमारी ये तैयार होगी। इस तरीके से देखो यहाँ पे हम रखेंगे जो हमारा neck design कटिंग की हुई है और सिलाई की हुई, जो हम पाइपिंग सॉरी जो हम तुरपाई के लिए फोल्ड करके सील लेते हैं साधारण तरीके से, वो मैंने पहले से सील कर रख लिया है। अब हमें आगे इस तरीके से ये डोरी है जो हमने बनाई है, इसको हम दो दो इंच के अंदर लंबाई के अंदर कटिंग करके और यहाँ पे आधा आधा इंच का गैप देते हुए हम इसकी सिलाई लगाएँगे। इस तरीके से पूरे नेक के ऊपर हमें आधे आधे इंच के ऊपर गैप देते हुए सब डोरी को ऐसे ही पूरे नेक के ऊपर सिलाई करेंगे।
तो दोस्तों, जैसे वीडियो में दिखाया गया है, उसी अनुसार आप इस इस neck design को बिल्कुल ही इजीली तरीके से बना सकते हो। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम इसको सिलते जाएँगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बनाने में बहुत ही आसान है, बिल्कुल कम समय में ये सुंदर सा neck design बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखो, मैंने पूरे के ऊपर अच्छे से आधा इंच का गैप देते हुए पूरे के ऊपर अच्छे से इसको सब पट्टियों को मैंने सील लिया है। अब देखो फ्रेंड्स, अब हमें आगे भी इसका एक डिज़ाइन और बनाएँगे। देखो इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएँगे। इसको फोल्ड करते हुए हम एक सिलाई और लगाएँगे ताकि ये फोल्ड हो जाएगी इस तरीके से। यहाँ पे हम फोल्ड करेंगे और यहाँ एक सिलाई लगाएँगे। देखो ध्यान से हमें इसको फोल्ड करते हुए कॉर्नर के ऊपर एक अच्छे से सिलाई करके इसको अटैच करना है। तो फ्रेंड्स आप इसको अपने ब्लाउज़ के लिए भी तैयार कर सकते हो, कुर्ती के लिए भी, सीधे सिंपल सूट के लिए भी, गाउन के लिए भी। इस तरीके से ये सुंदर neck design बिल्कुल ही इजीली तरीके से आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। जो फ्रेंड्स महिलाएँ सिलाई करती हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा आइडिया है, क्योंकि उनको तो पहले से ही आता है। बट फ्रेंड्स जिनको सिलाई करना कम आता है, जिनको neck design बहुत कम आते हैं, तो उनके लिए ये अच्छा आइडिया है। वो इस वीडियो को देखकर अपने सूट के लिए सुंदर से ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने धीरे धीरे करके इस पूरे के ऊपर सिलाई से इसको अटैच कर दिया है फोल्ड करते हुए। इसके साथ ही हमारा ये सुंदर सा जो नेक का डिज़ाइन है वो बनकर तैयार हो गया है। कितना ही खूबसूरत लग रहा है देखो बनाने के बाद में। Bye friends, thanks thanks for watching. फिर मिलते हैं इसी तरीके से नए नए वीडियो के साथ।